तो हेलो दोस्तों, बहुत समय के बाद हम लोग मिल रहे हैं आज। अब जबकि UPSC Prelims को निन्यानबे दिन 16 घंटे 55 मिनट और 40 सेकंड टिक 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 कम होते जा रहे हैं, लगभग 100 दिन बचे हुए हैं। और निन्यानबे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज का दिन अभी सात बजकर एक मिनट में ये वीडियो हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो लगातार समय बढ़ते जा रहा है। तो अभी तक भी कई लोगों के मैसेज, मेल, कॉल्स लगातार आ रहे हैं कि how to prepare या स्ट्रेटेजी क्या हो आने वाले 100 दिनों की। तो यूट्यूब पे बहुत सी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, बट टॉपिक वाइज सेग्रीगेशन के साथ आपको एक प्लान कोई भी वीडियो में नहीं मिल पाएगा। आज की ये वीडियो आपकी उसी समस्या का समाधान है कि कैसे आप लोगों को स्ट्रेटेजाइज करना है। जैसा कि कहते हैं, if I have given five hour to cut the tree, I will use three hour to sharpen the blade. और दो घंटों में मैं जो है पेड़ को आराम से काट लूँगा क्योंकि मेरे औजार की जो धार है वो तेज़ होगी। तो without strategy you can't win the wars. और UPSC की जो वॉर है उसको जीतने के लिए हम स्ट्रेटेजी लेके आए हैं। ये प्लान आपको telegram के हमारे चैनल आप ias ऑफिशियल पे मिल जाएगा। तो जो भी लोग इस एक्सेल शीट को देखना चाहते हैं या इस प्लान को अपने हिसाब से फॉर्मलाइज करना चाहते हैं वो हमारे telegram चैनल से ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो सबसे पहले timetable की कुछ बेसिक बातें कर लेते हैं। तो हमने चार पांच स्लॉट्स बनाए हुए हैं। अब ये स्लॉट्स कैसे बनाने हैं, timetable आपको डेली वाइज कैसे शेड्यूल बनाना है अपना एक proper day wise hour wise time table. इसके लिए इससे पहले जो वीडियो आई है ias के लिए साइंटिफिक timetable, आप उस वीडियो को जाके देख लें। अब देखिए जो हमारे स्टडी स्लॉट्स थे उस timetable के अकॉर्डिंग आपको स्क्रीन पे भी स्प्लैश हो रही होगी वो वीडियो, आई बटन में भी और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, तो आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। तो देखिए जो चार पाँच स्लॉट्स हमने बताए थे कि तेरह चौदह घंटे हमको पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए क्योंकि UPSC के लगभग सौ दिन बचे हैं, तो अगर आप चौदह घंटे भी रोज़ पढ़ते हैं तो चौदह सौ घंटे ही आप पढ़ पाएंगे। तो अब इन चौदह सौ घंटों में आपको चौदह हज़ार से ऊपर पेजेस पढ़ने हैं UPSC Prelims के लिए। तो कोशिश कीजिए जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा समय निकालिए। और timetable डेली का कैसे चौदह घंटे आपको निकालने हैं, तेरह घंटे आपको निकालने हैं या फिर दस घंटे आपको निकालने हैं, ये आपको कैसे निकालने हैं उसके लिए timetable वाली वीडियो आप जाके ज़रूर देखें। तो स्टडी स्लॉट वन चार घंटे की होगी, स्टडी स्लॉट टू होगी आपकी तीन घंटे की, CSAT के लिए एक घंटा डेली देना है, प्रैक्टिस के लिए तीन घंटा डेली का डेली, और रिवीजन के लिए दो घंटा तो देना ही देना है। तो कुल मिला के कितने घंटे हो गए, चार घंटे हमारे स्टडी स्लॉट वन, तीन घंटे स्लॉट टू, ये टोटल सात घंटे, एक घंटा CSAT यानी कि आठ घंटे, तीन घंटे प्रैक्टिस यानी कि दो घंटे एमसीक्यू या फिर एक टेस्ट लगाएंगे फुल लेंथ और एक घंटा उसका एनालिसिस। तो टोटल कितने हो गए, चार तीन सात एक आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह घंटे, यानी कि दो घंटे आपको रिवीजन के। तो अब इतना समय तो UPSC आपसे मांग रही है। अब देखिए क्योंकि जब लक्ष्य बड़ा है तो संघर्ष कैसे छोटा होगा, तो तो आपको अब तेरह घंटे कोशिश कीजिए निकालें, इससे कम में आप बात नहीं बनने वाली। जिन्होंने पढ़ा है उनका भी और जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है उनका भी।
इन तेरह घंटे अगर आप डेली के देते हैं तो आने वाले निन्यानबे दिन सोलह घंटे और बावन मिनट को आप बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे। तो अब शुरुआत करते हैं टाइम टेबल की। शुरुआत हम कर रहे हैं एनवायरनमेंट से, क्योंकि बहुत ही हैंडी रहता है पढ़ना, बहुत ईजी सब्जेक्ट है और शुरुआत करेंगे तो बहुत बड़ा मज़ा भी आएगा। तो एनवायरनमेंट में आज का आपके जो टारगेट्स हैं वो है वन, फोर, नाइन, टेन और ट्वेंटी फाइव। अब स्लॉट टू देखिए, अभी क्योंकि कई लोगों का ऑप्शनल नहीं हुआ होगा तो आगे जाके आपको दिक्कत आएगी, इसलिए तीन घंटे का आप ऑप्शनल के स्लॉट्स रखिए। इसके साथ साथ सीट सेट का एक घंटा और प्रैक्टिस के लिए तीन घंटे। और रिवीजन में आपने आज का जो भी पढ़ा उसको रिवाइज कीजिए, प्रीवियस पूरा जो भी पढ़ा उसको रिवाइज कीजिए, ठीक है। अब अट्ठाईस तारीख को आप पाँच, आठ, ग्यारह और बारह ये टॉपिक्स पढ़ेंगे। अब इन दो दिनों में आपने सी सेट कुछ तो पढ़ा होगा, दो टॉपिक्स, उसका एक टेस्ट लगा लीजिए यहाँ पर। ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि सी सेट कई बार आपके लिए गेम चेंजर साबित होता है और आप जीएस में वन वन टेन स्कोर कर रहे होते हैं, वन ट्वेंटी स्कोर कर रहे होते हैं, बट सी सेट में आप लोग जो है स्कोर नहीं कर रहे होते हैं। मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है, जीएस में एक बार नाइन्टी थ्री और एक बार वन वन फाइव से ऊपर मार्क्स थे, बट फिर भी सी सेट की वजह से एग्जाम रह गए। मेरे कई फ्रेंड्स के साथ ये हुआ है, तो आपके साथ ना हो इसके लिए ये आप लोगों को करना पड़ेगा। सी सेट को बहुत लाइटली नहीं लेना है, ठीक है। अब मंडे को आपको शंकर ias के पाँच, आठ, ग्यारह, बारह ये चैप्टर्स करने हैं। एक मार्च को आपको करना है तेरह, चौदह, तेईस, पच्चीस, छब्बीस, ये आपको चैप्टर्स करने हैं, ठीक है। अब देखिए इसके साथ साथ आपको एसोसिएटेड जितने भी इन्वायरमेंटल कन्वेंशंस हैं वो आपको कंप्लीट कर लेने हैं। मैंने इन कन्वेंशन का एक शॉर्ट नोट्स बना के अपने telegram चैनल पे शेयर किया हुआ है, आप उसको भी पढ़ सकते हैं। अब आ, क्योंकि आपका एनवायरनमेंट लगभग कंप्लीट हो चुका है, तो अब तीन मार्च को आप एनवायरनमेंट का पूरा कंप्लीट टेस्ट देंगे, एक एनालिसिस करेंगे, प्लस जो भी आपका अभी तक पढ़ा है उसका फुल डे रिवीजन होगा ये, ठीक है। अब शुरू करते हैं पॉलिटी। एनवायरनमेंट हमारा लगभग कंप्लीट, अब पॉलिटी पे आते हैं। चार मार्च को आप करेंगे historical background, making of constitution, salient feature और प्रियम्बल, ठीक है। इसके बाद आप आएंगे दस, ग्यारह, बारह, तेरह ये चैप्टर्स आप लोग करेंगे, साथ में ऑप्शनल, सी सेट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये तो आपके चलते ही रहेंगे, ठीक है। दस, ग्यारह, बारह, तेरह ये चैप्टर्स के बाद आप आएंगे पाँच, छः, सात, उसके बाद आठ और नौ ये चैप्टर्स आप लोग करेंगे। फिर करेंगे आप लोग parliament, parliamentary forum, parliamentary group, फिर करेंगे state legislature, anti defection law, फिर करेंगे president, vice president, prime minister, central council of minister, cabinet committees, governor, CM, P, emergency provision, Lokpal, Lokayukta, फिर supreme court, tribunal, high court, subordinate court, tribunal, Panchayati Raj, municipalities, interstate relation, election और चैप्टर्स सोलह मार्च को आप करेंगे फोर्टी टू टू सिक्सटी नाइन। तो यहाँ पर देखिए आपका लगभग लगभग ऑप्शनल, सी सेट ये सब चीज़ें आपकी कंप्लीट हो गई हैं। ऑप्शनल सी सेट क्योंकि आपका कंप्लीट हो चुका है और प्लस पॉलिटी लगभग लगभग कंप्लीट हो चुकी है। तो पॉलिटी अब आप लोगों को सत्रह मार्च को करना है, एक टेस्ट देना है, एनालिसिस करना है और बाकी सारे स्लॉट्स इसलिए खाली हैं अभी तक। अगर पॉलिटी का या एनवायरनमेंट का जो भी आपका छूटा हो वो आप लोगों को कर लेना है। अभी रिवीजन वाले स्लॉट में आप लोग क्या करेंगे, रिवाइज करते रहेंगे। मतलब ये जो दो घंटे का आपका स्लॉट है रिवीजन का, इसमें डेली डेली जो जो पढ़ा है आप उसको रिवाइज करते रहेंगे, क्योंकि revision is key to success. UPSC exam हो या कोई भी एग्जाम हो, जब तक आप उसको पढ़ेंगे नहीं, उसको याद नहीं करेंगे तो वो आपके दिमाग में नहीं आएगा और साथ ही साथ आपको एग्जाम में क्वेश्चंस भी सॉल्व करने में बहुत दिक्कत आएगी। तो वही कहते हैं रटंती विद्या फलंती नहीं।
तो अब आ जाते हैं अट्ठारह मार्च को, यहाँ से हमारी Geography, यानी कि अभी तक क्या क्या कंप्लीट हो गया, हमारा कंप्लीट हुआ है पॉलिटी प्लस एनवायरनमेंट। अब आते हैं Geography पे। Geography में अट्ठारह मार्च को आपको फिजिकल Geography का सेकंड चैप्टर, उसके बाद फिजिकल एनवायरनमेंट के दो से छः चैप्टर, फिर फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल Geography की पूरी बुक आने वाली दो दिनों में कंप्लीट करनी है। जीसी लियोंग के पंद्रह से पच्चीस चैप्टर्स ये आपको कंप्लीट करने हैं तेईस बाईस तेईस मार्च को, और चौबीस मार्च को आपको पूरी किताब खत्म करनी है इंडिया पीपुल Economy. साथ ही साथ यहाँ पे जो आपका CSAT का स्लॉट था उसमें हम लोगों ने कुछ चेंजेस किए हुए हैं। यहाँ पे मैपिंग करेंगे हम लोग। यहाँ पे मैपिंग में हम लोग क्या करेंगे, North America, Africa, Asia, Australia, South America, Geography की जितनी लोकेशन इन न्यूज़ ये सभी हम लोग कवर करेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब उसके बाद पच्चीस तारीख को टेस्ट और एनालिसिस प्लस जितना पीछे का छूटा हुआ है प्लस रिवीजन, ठीक है। अब आ जाते हैं Economy, क्या क्या कंप्लीट हो गया, हिस्ट्री कंप्लीट हो गया, Geography कंप्लीट हो गया, पॉलिटी कंप्लीट हो गया, हिस्ट्री नहीं सॉरी पॉलिटी, एनवायरनमेंट और Geography, ये तीन मेन सब्जेक्ट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। अब आते हैं Economy पे। अब मैंने यहाँ पर सोर्स लिया है श्रीराम ias, तो अगर आप लोग कोई और सोर्स रेफर करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप चैप्टर वाइज लीजिए और उन चैप्टर्स को डिवाइड कर लीजिए इस प्लान के अकॉर्डिंग, या फिर अपना अलग से भी आप लोग प्लान बना सकते हैं, ठीक है। तो चैप्टर वाइज जब आप लोग जाएंगे तो पहले दिन पहला चैप्टर Economy एंड इकोनॉमिक्स, दूसरे दिन थर्ड फोर्थ, पाँचवें छठे दिन इन्फ्लेशन टैक्सेशन, फिर टेस्ट CSAT का, क्योंकि CSAT बहुत दिनों से आप लोगों का नहीं हुआ था, तो अब यहाँ पे एक टेस्ट आ गया आपका CSAT का, ठीक है। इस टेस्ट के कारण आप लोगों से क्या होगा, अभी तक जितना भी CSAT आप लोगों ने कर लिया है उस CSAT का आपका रिवीजन हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं वेनसडे को, तो यहाँ पर देखिए सात और आठ चैप्टर आप लोग करेंगे, फिर उसके बाद नौ से बारह इकतीस मार्च को, एक अप्रैल को आप लोग करेंगे तेरह से सोलह चैप्टर्स, ठीक है। आगे बढ़ते हुए दो अप्रैल को पंद्रह और सोलह चैप्टर, ठीक है। तो कुल मिला के लगभग लगभग Economy आपकी कंप्लीट हो चुकी है यहाँ पर श्री राम के अकॉर्डिंग। अब अगर आप कोई और सोर्स फॉलो कर रहे हैं तो बिल्कुल आप अपने हिसाब से जो है चीज़ें जो है करते रहिए। अब देखिए यहाँ पर जो हम लोगों का चल रहा है पूरा, अगर आप देखें तो स्टडी स्लॉट वन जो ऑप्शनल का स्लॉट था वो Geography जैसे ही आया, क्योंकि लगभग सत्रह मार्च था, तो सत्रह मार्च से ज़्यादा हम लोग ऑप्शनल नहीं खींच सकते थे। सत्रह मार्च के बाद अब आपके पास जो है Current Affairs अट्ठारह मार्च से चालू हो गया, जुलाई का Current अफेयर, फिर अगस्त का Current अफेयर, फिर सितंबर का Current Affairs, ठीक है। ऐसे ही बढ़ते बढ़ते हम लोग पूरे ईयर का Current Affairs इस स्लॉट में, जो हमारा ऑप्शनल का तीन घंटे का स्लॉट था, उसमें पूरा पूरा कवर अप करने वाले हैं। तो Economy तो लगभग हमारी कंप्लीट हो गई थी एक अप्रैल के आसपास, तो दो अप्रैल के आसपास पूरी Economy जैसे ही कंप्लीट हुई है हमारी, उसके बाद इकोनॉमिक सर्वे हम लोग करेंगे कितने को, तीन अप्रैल को, चार अप्रैल को करेंगे हम लोग इकोनॉमिक सर्वे की पूरी दोबारा से समरी। यहाँ पे Current अफेयर दिसंबर तक का कंप्लीट हो गया, प्लस CSAT और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो हम लोग कर ही रहे हैं। अब पाँच अप्रैल को हम लोग टेस्ट देंगे, CSAT का एनालिसिस करेंगे, और छः अप्रैल को फिर एक टेस्ट इकोनॉमिक सर्वे और बजट का। यहाँ पे CSAT का टेस्ट हुआ प्लस इकोनॉमिक सर्वे, जो ये दो है, क्योंकि यहाँ से प्रीलिम्स में क्वेश्चंस काफ़ी हैंडी हो जाते हैं आप लोगों के लिए। अब हिस्ट्री पे आ जाते हैं अलग, अभी तक हमारा क्या क्या कंप्लीट हो गया, Economy कंप्लीट हो गया, हिस्ट्री, Economy, पॉलिटी, एनवायरनमेंट, ये टॉपिक्स हम लोगों के कवर अप हो गए। अब हिस्ट्री पे आ जाते हैं। हिस्ट्री पे हमने उठाया मॉडर्न हिस्ट्री, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ से होते हैं। तो शुरू करेंगे एडवेंट ऑफ यूरोपियन से, फिर राइजिंग रिसेंटमेंट, फिर यूनिट नंबर सिक्स, फाइव, फिर यहाँ पे सेवन यूनिट, एट यूनिट और नाइन यूनिट, ऐसे करके हम लोगों ने पूरी मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट कर ली। चौदह तारीख को मॉडर्न हिस्ट्री का एक टेस्ट भी दे दिया।
यहाँ पे जनवरी का Current Affairs निपटा लिया सेकंड स्लॉट में, और जुलाई से लेके फरवरी तक का Current Affairs हमने रिवाइज करेंगे चौदह अप्रैल को, ठीक है। तो यहाँ तक हमारे लगभग लगभग मेजर सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं, हिस्ट्री भी हो चुका है। अब आते हैं Art and Culture पे। अब यहाँ पे जैसे ही हम Art and Culture पे आते हैं तो देखिए जैसे ही Art and Culture पे हम लोग आए, पंद्रह अप्रैल के आसपास हम लोग Art and Culture पे पहुँच रहे हैं। तो पंद्रह अप्रैल को फाइन आर्ट्स की एनसीईआरटी उठानी है वन से फाइव, फिर दूसरे दिन छः से लेके आठ चैप्टर तक, फिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट, फिर तमिलनाडु बोर्ड की chapter one to five, six to ten, eleven to thirteen, fourteen to sixteen, seventeen to twenty, twenty one to twenty three, plus यहाँ पे Current Affairs parallelly plus CSAT previous year question और रिवीजन का स्लॉट तो वैसे का वैसे ही चल रहा है। अब चौबीस अप्रैल को हमारा टेस्ट होगा Art and Culture का, plus analysis and medieval history, पूरा पूरा एंशिएंट और मेडिवल हिस्ट्री यहाँ पे हम लोग कोशिश करेंगे कि कवर अप करें, क्योंकि ज़्यादा टाइम इस पे देना वर्थ लिविंग नहीं है, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ से आते नहीं हैं, पर स्किप कोई भी चीज़ हमें नहीं करनी है। तो आप लोग देख रहे होंगे ना हमने Current Affairs छोड़ा, ना हमने हिस्ट्री छोड़ी, ना ज्योग्राफी छोड़ी, ना CSAT छोड़ा, ना ऑप्शनल छोड़ा, तो होलिस्टिक प्लान अभी तक चल रहा है। तो कुल मिला के चौबीस अप्रैल यहाँ पर तक आते आते, यानी कि आज हैं हमारी टोटल कुल मिला के लगभग सौ दिन थे हमारे पास। पच्चीस फरवरी से हम लोगों ने शुरू किया प्लान और चौबीस अप्रैल तक हम लोगों के पास एक बार सिलेबस पूरा कंप्लीशन हो चुका है। अब यहाँ से शुरू होंगे रिवीजन स्लॉट्स। तो रिवीजन राउंड वन में फुल हिस्ट्री का रिव्यू करेंगे पहले तीन दिनों में, पच्चीस से लेकर सत्ताईस तक, एक दिन का बफर रखेंगे, फिर फुल लेंथ टेस्ट लगाएंगे, फिर तीन दिन की पॉलिटी करेंगे, फिर एक दिन का बफर। ये बफर स्लॉट्स क्या हैं? ये बफर स्लॉट्स वो हैं जो आपका बैकलॉग्स हुई हैं अभी तक, जो जो छूटा हुआ है पॉलिटी में। फॉर एग्जांपल आपका कोई टॉपिक छूट गया था पहले, तो उसको आप लोग यहाँ पे कवर अप कर सकते हैं। फिर एक फुल लेंथ टेस्ट नंबर टू, फिर फुल लेंथ टेस्ट थ्री, फिर ज्योग्राफी यहाँ पे हम लोग करेंगे। Current Affairs देखिए रिवीजन चल रहा है, CSAT का पूरा पूरा काम चल रहा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और रिवीजन तो हमारा चल ही रहा है। इंडिया मैप्स यहाँ पे हो गया, फिर एक बफर आ गया हमारा। Economy के तीन दिन का रिव्यू लिया, फिर फुल लेंथ टेस्ट दिया, फिर एक दिन का बफर लिया, फिर इन्वायरमेंट का तीन दिन का रिव्यू लिया, मतलब पूरा पूरा रिवाइज किया हमने, फिर फुल लेंथ टेस्ट दिया और फिर एक बफर, एक दिन का बफर यहाँ पे पूरा पूरा। फिर ज्योग्राफी का रिव्यू, यहाँ पर से रिवीजन स्लॉट नंबर टू चालू हो गया हमारा। तो इस तरीके से जो है हम लोगों ने पूरा पूरा टाइम टेबल जो है डिवाइड कर लिया है पूरा पूरा, कब तक के लिए, हमारा संडे जो UPSC का एग्ज़ाम है दो हज़ार बाईस का, तब तक के लिए। तो I hope कि ये वीडियो में आपको एक डिटेल्ड आइडिया लग गया होगा कि कैसे आप लोगों को अपना प्लान बनाना है, कैसे आपको चीज़ें करनी है। तो पूरा पूरा एक आइडिया आप लोगों को लग चुका होगा। और timetable के लिए एक बार timetable वाली वीडियो देख लीजिए। और I hope कि ये चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी कि बिना प्लान के, बिना एक स्ट्रेटजी के अब आपको चढ़ना है माउंट एवरेस्ट, आपको ये पता नहीं है कि किस जगह से क्रैक्स हैं, किस जगह से वो है, एक स्ट्रेटजी आपको पता नहीं है, एक तैयारी पूरा डिटेल्ड फ्रेमवर्क आपको पता नहीं है। अभी जैसे यूक्रेन और रशिया की क्राइसिस चल रही है, अब इंडिया के पास कोई स्ट्रेटेजी नहीं है कि अगर कोई फॉरेन पॉलिसी ही नहीं है कैसे इंटरफेयर करना है, तो उस कंडीशन में एक बहुत ही हैफेजर्ड मैनर में कुछ भी कर देगा आदमी। बट एक डिफाइंड पॉलिसी होगी तो चीज़ें डेफिनेटली जो है बहुत अच्छी होंगी। तो आज की वीडियो से आपको एक होलिस्टिक इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है कि कैसे आपको timetable लेना है, कैसे आपको तैयारी करनी है। तो अब इस प्लान को आप ले लीजिएगा telegram चैनल से हमारे, और telegram चैनल से अपने हिसाब से आप इसको शेड्यूल और कस्टमाइज़ कर लें ताकि आपको जो है आने वाले 100 दिनों को आप बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकें। तो I hope ये प्लान आपको हेल्पफुल लगेगा और आने वाली जर्नी के लिए आपको ऑल द बेस्ट। जाते जाते एक बात मैं कहना चाहूँगा, यूँ ही नहीं मिलती राही को मंजिल, एक जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से जब कैसे मिला घोंसला, बोली भरनी पड़ती है उड़ान बार बार, तिनका तिनका उठाना पड़ता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो आपकी जो रहेगी वो इस चीज़ पर रहेगी कि पॉलिटी कैसे पढ़ें। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने जो ऊपर नीचे किया हुआ है ना चैप्टर्स को, तो उसके पीछे बहुत ही साइंटिफिक रीज़न है। ये पॉलिटी वाला जो भी सेक्शन हमने ऊपर नीचे किया था तो उसके पीछे एक साइंटिफिक रीजन था कि क्यों हम लोगों ने पॉलिटी के, के चैप्टर्स आगे पीछे किए हैं। तो एक पढ़ने का साइंटिफिक तरीका अगली वीडियो का जो है टॉपिक रहेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद। जय हिंद, जय।